दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं IPC के सेक्शन 363 को, जो कि किडनैपिंग की पनिशमेंट की बात करता है। अपनी पिछली वीडियोस में हमने 360 और 361 को जाना था, तो उन्हीं सेक्शंस की जो पनिशमेंट है वो सेक्शन 366 में डिफाइन की गई है। तो सबसे पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं सेक्शन 360 क्या कहता है। 360 हमें ये बताता है किडनैपिंग फ्रॉम इंडिया। इसके अंतर्गत चाहे कोई व्यक्ति बालिग हो या फिर नाबालिग हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दोनों ही तरह के व्यक्तियों को, अगर कोई बालिग है उसकी कंसेंट के बिना और अगर कोई नाबालिग है तो उसके लीगल गार्जियन की सहमति के बिना अगर ऐसे व्यक्तियों को इंडिया के बॉर्डर के बाहर ले जाया जाता है तो ये कहा जाएगा कि किडनैपिंग फ्रॉम इंडिया हुआ है। वहीं सेक्शन 361 हमें ये बताता है किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि अभी नाबालिग है, अगर लड़का है तो 16 साल से कम आयु का और लड़की है तो 18 साल से कम आयु की है, या फिर ऐसा किसी भी एज का कोई व्यक्ति है जिसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है, उसकी कंसेंट की कोई वैल्यू नहीं है, ऐसे व्यक्ति को उसके लीगल गार्जियन की सहमति के बिना अगर इंडिया से बाहर ले जाया जाता है तो ये माना जाएगा कि IPC के सेक्शन 361 का क्राइम हुआ है, यानी कि किडनैपिंग फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप किया है। तो इन दोनों तरह के जो अपराधों की सजा होगी उसे बताया गया है IPC के सेक्शन 363 में, यानी कि 363 में। इस सेक्शन की डेफिनेशन से हमें पता चलता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी को उसकी कंसेंट के बिना या फिर नाबालिग है तो उसके लीगल गार्जियन की सहमति के बिना अगर इंडिया से बाहर ले जाता है तो ये माना जाएगा कि उसने किडनैपिंग की है और ऐसे व्यक्ति को जो सजा होगी वो 7 साल की होगी और उस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर एक बात और ध्यान देना होगा कि ये सजा सिर्फ और सिर्फ किडनैपिंग के लिए है। अब किडनैपिंग के पीछे क्या इंटेंशन थी उसके लिए अलग से सजा का प्रोविजन किया गया है। अगर कोई किसी का किडनैप, अ, मानव तस्करी के लिए करता है, जबरदस्ती शादी करवाने के लिए, प्रोस्टिट्यूशन के लिए, भीख मंगवाने के लिए, तो उसकी इंटेंशन के लिए जो सजा होगी वो दूसरे सेक्शन में डिफाइन की जाएगी और ये और भी ज्यादा गंभीर तरह का अपराध बन जाएगा। तो होप फ्रेंड की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।